सो अब हम देखेंगे कि हमने concept of globalization तो देख लिया कि concept है क्या पूरा अब हम implication of globalization में देखेंगे कि भाई जो globalization है as a policy अगर हम इसको discuss करें कि globalization करने का policy ठीक है like जो हम decision लेते हैं like जो countries decision लेती है कि हाँ we will open up our economy to the world economy तो वो जो decision लेना तो globalization अगर as a policy की अगर हम बात करें तो वो सारे countries के लिए उसका implication जो है वो same नहीं रहेगा क्योंकि सारे countries जो है सभी same point में develop नहीं हो रहे हैं जैसे इंडिया की ही अगर हम बात करें तो इंडिया में जो है 1991 में इस concept को जो है हमने adopt करने का सोचा भी and 1991 से पहले देखो ये concept already चल रहा था already जो बाकी countries थे महाँ पे globalization वहाँ पे उन्होंने जो है एक open economy का जो concept है उसको already उन लोगों ने जो है adopt कर लिया था तो यहाँ पे कहने का मतलब है कि developing countries और जो developed countries है अगर हम उसकी बात करें तो काफी सारे countries ऐसे थे जो उस time पे इंडिस्ट्रियली जादा developed थे developed in the sense की वहाँ पे जो industries वगेरा की जो हम ब developed थे बाकी developing countries तो already developed होई रहते दीरे-दीरे तो अगर हम बात करें world bank report वगेरा को देखे तो काफी सारे ऐसे countries थे जिन्होंने जो है जादा earn किया इस globalization से उके जैसे US वगेरा में Chinese economy में तो इन सब के अगर हम बात करें तो इत सब का जो है इत सब countries में growth जो है काफी जादा हु हुआ है एंड अगर हम बात करें gap अगर जो हम gap की बात करें जो rich और poor countries में होता है लाइक अगर हम Asian countries की बात करें Latin American countries की बात करें तो globalization आने से इनका यह जो gap है ना rich और poor countries का gap यह gap काफी हद तक जो है कम भी हुआ है बद देखो उस दौरान जो है कुछ countries ऐसे भी थी जिन्हो प्टों ने बिल्कुल ही न recommendations की जैसे की अगर हम जो है कुछ African nations की बात करें ₺ कुछ African nations तो जीनोंने जो है इस concept को अडॉप्त नहीं किया था as a policy globalization को उन्होंने जो है जैसे हमने अडॉप्ट किया वैसे उन लोग उने अडॉप्ट नहीं किया था जिसके कारण क्या हुआ कि काफे सारे अफ्रिकन कंट्रीज जो है वो गरीब ही होते चले कए तो यह जो गैप है जो की रिच और पूर कंट्रीज का रिच और वो जो ऐसे कंट्रीज जो की डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज की अगर हम बात करें तो उन कंट्रीज के बीच का जो गैप है वो श्रिंक होई रहा था बट कुछ कंट्रीज जिन्नों ने बिल्कुल ह कि अडॉप नहीं किया तो यह लोग तो और भी पीछे रहे गए ना इनसे तो यह लोग जो है और ज्यादा जो है पूर होते चले गए और वह एक्दम पॉवर्टी में ही जो है उनका लाइफ जो है कटने लगा सो ग्लोबलाइजेशन से जो है अगर हम टैरिफ बैरियर वगेरा की बात करें तो टैरिफ बैरियर वगेरा को जो है काफी जादा कम कर दिया गया जैसे इंडिया ही है इंडिया ने भी काफी सारे बैरियर जो की हमें एक्सपोर्टर और इंपोर्टर जो है उनको यह लिए वगेरा है between the countries वो जो है प्रॉपर होता चला जाए सो यह lower tariff barrier वगेरा करने से जो है जो developing countries है उनमें काफी favorable outcome आपको देखने को मिले favorable outcome कैसे की इनका जो export वगेरा है वो काफी जादा बढ़ गया okay so there was increasing in export और इसके कारण employment जो है employment opportunities जो है काफी जादा बढ़ते चले गए okay so employment में भी काफी जादा उनको जो है फाइदा हुआ फिर अगर हम बात करें national income की national income भी जो है वो increase होता चला गया तो यह सब तो बहुत ही अच्छी बात है ना और जो labor है और जो हमारा capital है वो capital जो है नए ने export industries में लगने लग गया जो capital अगयरा जो पहले normal लगता था वो अब जो export houses है export industries है उन सारे units में जो है वो capital और हर चीज लगने लगा तो इस चीज के कारण जो है वो अच्छा यह बहुत ही अच्छा हो है यह चीज जो है यह जो situation जो है हमारे developing countries के लिए बहुत अच्छा है उनका export बढ़ रहा है उनका employment opportunities बढ़ रहा है लोग उनके जो है वो poverty से बाहर निकल निकल के आ रहे है national income जो है national per capita income सब increase हो रहा है capital जो है capital सारा movement हो रहा है इस area में प्लस ऐसे companies में जो working conditions है वो भी आपको बहुत ही अच्छे level का मिल रहा है तो यह सारा जो चीज है वो बहुत ही जादा अच्छा है अगर हम globalization का implication देखें for developing countries okay so developing countries के लिए यह जो है काफी जादा अच्छा है developed countries के लिए तो देखो फाइदा ही है पर developing countries के लिए specially जो है वो अच्छा ही है यह जी जो लोवर tariff barriers है जैसे developing countries में tariff barriers कम हो तो इसका फाइदा जो है जो developed countries के big big corporations है big big MNCs है वो सब इसका फाइदा उठा सकते हैं वो लोग यहां पर invest कर सकते हैं FDI वगएरा इस एरिया में आ सकता है और प्लस ही इस एरिया के लाइक जो developing countries है वहां पर labor वगएरा चीप मिलता है तो उसका फाइदा जो है यह big corporate उठा सकते हैं जो की already developed countries में है अब यहां पर इससे फाइदा देखो दोनों का होगा developed countries में जो भी आपका corporations है जो भी आपका MNCs है उसको तो फाइदा हो गई होगा प्लस जो हमारा जो developing country है उसको भी फाइदा होगा उसको भी employment opportunities इन सबसे जो है national capital national per capital income यह सारा चीज जो है वो भी इसका increase होगा तो दोनों के लिए यह एक win-win type का situation है आपका okay दोनों के लिए this is a win-win situation इसके अलावा developing countries को देखो एक चीज ध्यान रखना पड़ेगा to efficiently use their resources okay so globalization के लिए globalization में देखो अब यहां पर आपका जो domestic competitor है वो नहीं रहा domestic competitors पहले थे आप उन्हीं से बिढ़ते रहते थे बट आपके पास जो ह global competition आगया global competition मतला सारे countries के लोगों के साथ आप compete कर रहे हो यहां पर so so यह फाइदा तो ही है next अगर हम बात करें कि जो small और medium scale industries होते हैं जो country domestic हमारे जो small and medium scale industries हैं इनको देखो थोड़ा सा जो है तकलीफ तो हो गई होगा क्योंकि यह लोग जो है जो small companies होते है small scale units होते हैं उन लोगों को जो है सीधा multinational MNCs से टकर लेने में काफी दिकत होगा क्योंकि MNCs के पास बहुत जादा पैसा है एक तो power इनके पास बहुत है इनके प बहुत जादा रहता इसलिए इससे जो है टकर देना small and medium scale units के लिए काफी जादा जो है मुश्किल सा हो जाता है और अगर ऐसी केस में अगर वो टकर नहीं दे पाए तो क्या होगा वहाँ पे जो है unemployment जैसे problem वगेरा आएगी अगर आप उनको टकर नहीं दे पाओगे तो और अगर अपना जो है आप अपना capital और है अपना चीज जो है ठीक से यूज नहीं कर पाओगे तो दिक्कत तो आपको हो गाई होगा प्लस अनाधर एक चीज है जो की globalization का अगर हम negative point में बोले यह जो है यह points सारे negative आपको देखेगा कि यह negative side में जा रहा है globalization को तो यह negative aspect को दिखाता है globalization का जहां पे जो है MNCs और corporate big corporate जो होते हैं प्लस जो MNCs होते हैं यह सब जो है market को capture कर लेते हैं लाइक अगर सावन है बहुत चुटा हम एक्जामपल ले रहे हैं एक सोप है अब सोप जो है already कोई SME जो है वो बना रहा होगा कोई let's say XYZ company okay XYZ जो है यह अपना सोप जो है बना रहा होगा already market में बेज़ रहागा बट कहीं से जो है MNC आया और MNC जो है अपना सस्ता सा जो है 10 रुपए का सोप लेके आ लिया और वो इतना जादा क्योंकि MNCs के पास production करने का capacity जादा उनके पास marketing करने का capability जादा क्योंकि उनके पास करीदने जाएगा ना product तो वह automatically उस दस रुपए के साब उनको उठाएगा क्योंकि इतना उसने आड देखा है इतना उसने प्रचार सुना है इसका वह newspaper खोलता है तो उसका एड रहता है उसके pamphlet में उसके आड आते हैं दुकान में जाओ तो उसके अलग standees वोगरा बनाए रहते हैं तो इन से जो है customer obviously will be attracted to this product and customer will buy this product और उससे होगा क्या ना कि इस product को लेगा और यह जो हमारे SME का XYZ है उसको नहीं लेगा तो at the end of the day हो क्या रहा है मार्केट को capture किया जा रहा है कि मार्केट को कौन डॉमिनेट कर रहा है मार्केट को MNC जो है वो मार्केट करता चला जा रहा है तो this is one of the negative impact of globalization तो हम यहां पर impact की बात कर रहे हैं तो यह जो impact है यह negative की तरह जो है वो आ रहा है प्लस इसके अलावा काफी काफी सारे harmful प्रोडक्स वगेरा काफी बार जो है अपने कंट्री में domestic जगें पर जाके न डंप किये वगेरा जाते हैं तो यह सारा जो है बहुत big corporations करते हैं जो की बहुत ही खतरनाक है का हमारे country के citizens के लिए त करना पड़ता है काफी बार जो है ऐसे situations में तो यह सारा जो है implication हमने देखा implication में देखो positive implication तहीं है positive implication बहुत सारे फादे है globalization के फाइदे बहुत जाद है बट पीच बीच में जो है ऐसे कुछ नुकसान भी आपके होते हैं